चौपानकी में निर्माणाधीन फैक्ट्री का लेंटर गिरने से एक श्रमिक की मौत, दर्जन भर घायल। हादसे के बाद राहत कार्य में जुटा प्रशासन। चौपानकी औद्योगिक क्षेत्र में शुक्रवार की देर शाम बड़ा हादसा हो गया। यहां पर निर्माणाधीन फैक्ट्री की दूसरी मंजिल का लेंटर गिरने से एक श्रमिक की मौत हो गई, जबकि दर्जन भर से अधिक श्रमिक लेंटर की तरफ दबने से घायल हो गए थे। प्रशासन ने तकरीबन 10-12 श्रमिकों को मलबे से बाहर निकालकर उन्हें भिवाड़ी सीएचसी में भर्ती कराया, जहां से तीन श्रमिकों को गंभीर हालत में अलवर रेफर कर दिया गया, जबकि एक श्रमिक की मौत हो गई है। हादसे की सूचना मिलने के बाद भिवाड़ी पुलिस अधीक्षक शांतनु कुमार सिंह व डीएसपी राम कुमावत मौके पर पहुंचे। देर रात तक राहत कार्य जारी था। मलबे तले कुछ दर श्रमिकों के दबे होने की आशंका बताई जा रही थी, लेकिन प्रशासन ने अधिकतर मजदूरों को सुरक्षित निकाल लिया है। यहाँ बता दें कि चौपानकी औद्योगिक क्षेत्र में प्लॉट नंबर जी 467 में एक पुरानी फैक्ट्री है। इसी फैक्ट्री को दिल्ली निवासी वर्ण गहलोत नाम के व्यक्ति ने खरीदा है। फैक्ट्री का नए सिरे से निर्माण कार्य करवाया जा रहा था। शुक्रवार की देर शाम लेंटर डाला जा रहा था। इसी दौरान अचानक लेंटर गिर गया, जिसके तले कई श्रमिक दब गए। सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर राहत कार्य शुरू करवाया और तकरीबन 10 श्रमिकों को मलबे से निकालकर भिवाड़ी सीएचसी में भर्ती करवाया, जहां एक श्रमिक की मौत हो गई। घायल श्रमिकों में से तीन श्रमिकों को भिवाड़ी के सरकारी अस्पताल में इलाज के बाद अलवर रेफर कर दिया गया है। फिलहाल भिवाड़ी पुलिस मामले की जांच कर रही है।